हेलो डियर्स, आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Hostel Warden का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करेंगे और ये 2014 का है, ठीक है। इसके बाद 2016 का देखेंगे, ठीक। यदि आप लोग को Hostel Warden की अच्छे से तैयारी करना है तो उसके लिए 2014 और 2016 का क्वेश्चन पेपर का एनालाइज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो इसमें हम लोग कम्प्यूटर का 50 प्रश्न देखेंगे, कम्प्यूटर का 50 प्रश्न पूछा जाता है, ठीक। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोग इस चैनल पे न्यू हैं उन लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। और जिन लोग कंप्यू-, कम्प्यूटर का अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं उन लोग नोट्स जरूर बनाइएगा, ठीक है। मैं बार-बार बोलता हूँ नोट्स जरूर बनाइएगा, ठीक है। और सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि इसका कंप्लीट तरीके से तैयारी कराया जाएगा, ठीक है। कंप्लीट तौर से तैयारी कराया जाएगा। एक तारीख से आप लोग का कंप्लीट तैयारी चालू हो जाएगा, ठीक। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, इंटरनेट से सूचनाओं को ज्ञात करने हेतु प्रयुक्त टूल को कहते हैं। तो प्रयुक्त टूल को क्या कहते हैं? यदि हम लोग को इंटरनेट में किसी भी चीज़ चाहिए रहता है, किसी भी डाटा चाहिए रहता है, हम लोग सर्च किस में करते हैं? गूगल में करते हैं, ठीक है। कई लोग होते हैं जिन लोग बिंग में करते हैं सर्च, ठीक है। इस प्रकार से सर्च करते हैं इसमें। तो इसको क्या बोला जाता है? गूगल, बिंग, ये सब क्या है? तो ये है एक प्रकार का सर्च इंजन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक। उसी प्रकार देखते हैं नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन सा साधन इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता? देखिए नहीं किया जाता बोला है, तो जो I S D N होता है ये कनेक्ट किया जाता है इंटरनेट, ठीक है। ये भी इंटरनेट वाला है, मॉडेम भी इंटरनेट है, लेकिन V D O, V D U नहीं है। तो इसका right answer option number C हो जाएगा। इसका एनालाइज भी देख लीजिए, इसका जो फुल फॉर्म है वो देख लीजिए। तो I S D N का मतलब होता है इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक। इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क का डी एस एल का फुल फॉर्म होता है, इसको बोला जाता है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ठीक है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ठीक। वी डी यू का होता है, ये तो आप लोग को पता होगा, ठीक है, visual display unit. Modem, modem दो शब्द से बना हुआ है, मॉड प्लस इम, ठीक है। तो इसका क्या हो जाता है? मॉड्यूलर और डीमॉड्यूलर, ठीक है। इसका मतलब फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलर और डीमॉड्यूलर, ठीक। अब देखते हैं next question, find and replace dialog box को खोलने हेतु आवश्यक फंक्शन की है। तो देखिए यहाँ एक्सेल है कि वर्ड है, ये तो कुछ नहीं दिया हुआ है, तो इसका क्या हो जाएगा? इसको हम लोग लेंगे वर्ड में, ठीक है, वर्ड समझेंगे इसको। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा एफ फाइव, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम का निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं है? यहाँ नकारात्मक क्वेश्चन है, नहीं है, ठीक। तो देखिए दिया हुआ है इनपुट आउटपुट डिवाइस पर नियंत्रण रखना, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। यूजर के द्वारा चाहे गए उपयुक्त सॉफ्टवेयर को चुनना, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। कंप्यूटर के संसाधन जैसे मेमोरी, सीपीयू, टाइम आदि आवंटित करना, ये भी क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। लेकिन जो हाई लेवल लैंग्वेज और असेंबली लेवल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना होता है, ये ट्रांसलेटर का काम होता है, ठीक है, ट्रांसलेटर का काम याद रखना। तो ये किस, ये क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम का काम नहीं है। तो ये नकारात्मक क्वेश्चन है, नहीं पूछा गया है, ठीक। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, जीआईएफ का तात्पर्य क्या है, ठीक है। तो देखिए जीआईएफ का फुल फॉर्म क्या होता है, ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट, ठीक है। तो इस प्रकार इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, graphic interchange format, option number B इसका राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इंटरनेट पर एकल डॉक्यूमेंट को क्या कहते हैं? तो देखिए जो इंटरनेट पर एकल डॉक्यूमेंट होता है उसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है ईमेल, वेबसाइट दिया हुआ है, वेब पेज दिया हुआ है, फाइल दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? इसका राइट आंसर आ जाएगा web page, option number C, ठीक। नेक्स्ट है कंप्यूटर को प्रारंभ करने के लिए आवश्यक क्या है? तो कंप्यूटर को प्रारंभ करने के लिए आवश्यक होता है ऑपरेटिंग सिस्टम उसका, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम आवश्यक होता है। देखिए जो उच्च स्तरीय भाषा है ये क्या होता है, उसको रन कराते हैं, ठीक। जैसे उच्च स्तरीय भाषा में क्या आ जाएगा, पास्कल आ जाएगा, ठीक है, पास्कल आ जाएगा, पेट्रॉन आ जाएगा, ठीक है। निम्न स्तरीय भाषा में क्या आएगा, सी प्लस प्लस आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार का भाषा निम्न स्तरीय भाषा है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक। नेक्स्ट है 1260 नामक कंप्यूटर वायरस डैश डैश प्रकार के वायरस का उदाहरण है। तो ये किस प्रकार के वायरस का उदाहरण है? तो ये है पॉलीमॉर्फिक, ठीक है, पॉलीमॉर्फिक प्रकार के वायरस है, ठीक। ये क्या करता है, पॉलीमॉर्फिक जो बार बार अपना क्या करता है, रूप परिवर्तन करता है, रूप को क्या करता है, बदलता है, ठीक है। इसको बोला जाता है पॉलीमॉर्फिक। तो एक प्रकार का पॉलीमॉर्फिक है, ठीक। और ये क्या है, इसको ये जो क्वेश्चन है ये रिपीट हुआ है ना 2016 में, याद रखना, ठीक है। ये 2014 का बता रहा हूँ, 2016 में भी इसको पूछा गया है, रिपीट क्वेश्चन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब देखते हैं नेक्स्ट, पेरीफेरल परिधीय का तात्पर्य क्या है। यहाँ परिधीय हिंदी नाम भी याद रखना, कई बार पेरीफेरल नहीं देता, परिधि बस दे दिया रहता है, ठीक। तो इसका पेरीफेरल क्या होता है, देखिए तो जो इनपुट डिवाइस होता है, इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, ठीक है, आउटपुट डिवाइस, ये दोनों को मिलाकर ही जो बनता है उसको बोला जाता है पेरीफेरल, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा इसका राइट आंसर। कंप्यूटर से जोड़ा गया डिवाइस क्या कहलाता है? पेरीफेरल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, यूट्यूब क्या है, ठीक है। ये आप लोग के पटवारी के में भी पूछा गया था, ठीक, पटवारी के में, है ना। तो यहाँ देखिए उसमें का ऑप्शन अलग दिया हुआ था, इसमें का ऑप्शन अलग दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर देखने के पहले आप लोग क्या करना, क्रॉस चेकिंग कर लेना एक बार। तो देखिए ईमेल है क्या? नहीं है। वीडियो मेकर वेबसाइट है, इसमें वीडियो बनाया जाता है तो नहीं बनाया जाता। वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है तो इसमें वीडियो को शेयर किया जाता है, सही है, ठीक है। वीडियो सॉफ्टवेयर है तो वीडियो सॉफ्टवेयर नहीं है। जैसे कि मैं आप लोग को वीडियो रिकॉर्डिंग करके शेयर कर रहा हूँ ना, तो ये क्या है, एक यूट्यूब है, ठीक है, वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है, ठीक, यूट्यूब। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से किसे इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं? देखिए इम्पैक्ट प्रिंटर बोला है तो इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है? ऐसा प्रिंटर होता है जिसमें क्या होता है, रिबन और हैमर क्या करता है, एक दूसरे से टकरा के पेज से टकराता है, ठीक है, एक दूसरे से टकरा के पेज से टकराता है, इसको बोला जाता है इम्पैक्ट प्रिंटर। और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में क्या होता है, जिसमें क्या होता है, जो है क्या बोलते हैं, रिबन हैमर रहता है, ठीक, वो कार्टेज से टकराता नहीं है, ठीक है, वो फिर पेज में क्या होता है, प्रिंट होता है। तो इस प्रकार जो प्लॉटर होता है ये क्या है, ये है non impact printer. Laser printer है non impact printer, inkjet printer है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, लेकिन डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है ये है इम्पैक्ट प्रिंटर, याद रखना, ठीक। इसको मैं आप लोग को पटवारी का जो वैकेंसी निकला था उसके तैयारी के लिए बताया था, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, देखिए टेलीफोन में निम्नलिखित में से किस संचार टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है? तो टेलीफोन में किसका उपयोग किया जाता है, तो वो किया जाता है एनालॉग सिग्नल का, ठीक है। एनालॉग सिग्नल तो आप लोग को पता होगा, ठीक है। देखिए एनालॉग सिग्नल किस प्रकार का होगा, ये होता है इस प्रकार का रहता है ना, तरंग जैसे, वेव जैसे। और डिजिटल सिग्नल किस प्रकार रहता है, तो वन जीरो वन के फॉर्म में रहता है, ये इस प्रकार का डिजिटल सिग्नल आप लोग पढ़े होंगे। सॉरी ये दूसरा आकृति बन गया, ठीक है। इस प्रकार का ये क्या रहता है, डिजिटल सिग्नल रहता है, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका क्या है, राइट है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं question number thirteen, M S Excel का उपयोग करते समय किस सेल को एडिट करने हेतु डैश डैश बटन को दबाते हैं, ठीक है। तो देखिए सेल क्या होता है ये तो आप लोग को पता होगा ना कि कॉलम जो रो कॉलम के फॉर्म में रहता है, तो इसमें का सबसे छोटा इकाई जो रहता है उसको बोला जाता है सेल, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा F two, option number A इसका राइट है, ठीक है, एफ टू। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रत्येक इन, इंटरनेट कनेक्ट करने वाले पॉइंटर सॉरी पॉइंट का होता है, तो कौन से पॉइंट का होता है? देखिए यूआरएल दिया हुआ है, ठीक, यूआरएल, आईपी एड्रेस दिया हुआ है, ठीक है, फिर वेब एड्रेस, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, IP address. मान ले देखिए प्रत्येक इंटरनेट कनेक्ट के लिए मान ले जाए आप लोग क्या लिए हैं, जियो का सिम लिए हैं, ठीक है, जियो आप लोग को क्या कर रहा है, नेट प्रोवाइड कर रहा है, इंटरनेट प्रोवाइड कर रहा है, तो वो आप लोग को क्या प्रोवाइड कर रहा है, आईपी एड्रेस प्रोवाइड कर रहा है, जिसके तहत आप लोग क्या कर रहे हैं, इंटरनेट से कनेक्ट हो पा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जैसे कोई लोग होंगे, देखिए इसका बता रहा हूँ, जेंडर तो आप लोग चलाई होंगे, ठीक है, जेंडर इसको क्या आप लोग विंडो से कनेक्ट करके देखना, तब उस टाइप क्या मांगा जाता है, आईपी एड्रेस मांगा जाता है, ठीक है। या आप लोग कई जगह भी देखे होंगे आईपी एड्रेस में कुछ कुछ लिखा रहता है, वन नाइन टू, फिर इस तरीके से कॉलन थ्री टू एट, फिर कॉलन, ऐसे टाइप का लिखा रहता है, वही क्या है, आईपी एड्रेस है, इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक। नेक्स्ट है ईमेल द्वारा एक बार में फाइल भेजने की अधिकतम सीमा क्या है? तो देखिए ईमेल में एक बार में फाइल भेजने की अधिकतम सीमा कितना है, पच्चीस एम बी है, ठीक है, पच्चीस एम बी याद रखना इसको, जबकि ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, पच्चीस के बी दिया हुआ है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी इसका क्या है, राइट है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नांकित सॉफ्टवेयर में से कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो देखिए यहाँ बोला गया है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है, तो ऑप्शन दिया हुआ है McAfee, Opera, Quick Heal, Norton. तो ओपेरा क्या है, ओपेरा मिनी तो आप लोग सुने होंगे ना, ओपेरा मिनी ये क्या है, एक वेब ब्राउजर है, ठीक है, ब्राउजर है, वेब ब्राउजर। जैसे क्रोम है ना एक ब्राउजर, उसी प्रकार ये भी एक ब्राउजर है, यूसी ब्राउजर है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन से प्रिंटर में सूखी स्याही का उपयोग होता है? सूखी स्याही बोला गया है, तो देखिए प्रिंटर में क्या रहता है, कार्टेज रहता है, ठीक है। कार्टेज में यदि कोई लिक्विड के फॉर्म में है तो उसको हम लोग गीला स्याही बोलेंगे, ठीक है, गीला स्याही। और यदि कोई पाउडर के फॉर्म में है, ठीक है, पाउडर के फॉर्म में, तो उसको बोला जाएगा सूखी स्याही। तो कौन से प्रिंटर में रहता है, तो वो रहता है लेजर प्रिंटर में। ये थोड़ा कट गया, दिख नहीं रहा है, लेकिन ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है, ठीक है, लेजर प्रिंटर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, ईमेल एड्रेस दिया हुआ है H O S T O P at the rate Yahoo dot com में हॉस्ट ऑफ कहलाता है। तो जो ये हॉस्ट ऑफ है ये क्या कहलाता है, तो इसको मैं आप लोग को ईमेल वाला जो पटवारी का सेक्शन है उसमें बताया था, ठीक है। तो जो ये पहले में दिया रहता है ये कहलाता है यूजर नेम, ठीक है। उसके बाद जो एट द रेट रहता है ये क्या रहता है, साइन है। और जो याहू है ये क्या करता है, उस कंपनी को डिनोट कर रहा है, ठीक है, कंपनी को डिनोट कर रहा है, ठीक।
और जो डॉट कॉम है ये क्या कर रहा है, सर्वर नेम को दिखा रहा है। डॉट कॉम किसको दिखा रहा है, सर्वर नेम को। तो यहाँ जो होस्ट ऑफ दिया हुआ है ये क्या है, एक यूजर नेम है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है, ठीक है। देखिए एकदम इजी सा क्वेश्चन है, लेकिन आप लोग को क्या किया गया है, घुमा के पूछ दिया गया है, ठीक है। इसी को मैं बोल रहा था कि आप लोग को कुछ भी क्वेश्चन पूछेगा लेकिन थोड़ा अलग ही लेवल में पूछा जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 19 है, कम्प्यूटर के कार्य करने का क्रम है। तो कंप्यूटर पहले इनपुट लेगा, फिर क्या करेगा, प्रोसेस करेगा, फिर आउटपुट देगा। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इनपुट प्रोसेस आउटपुट। इसमें दिया हुआ है input process output, option number C इसका राइट आंसर है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, W Y S I W Y G, इसका तात्पर्य क्या है, तो इसका मतलब होता है what you say is what you get, मतलब जैसा इंस्ट्रक्शन देंगे वैसा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। What you say is what you get, इसका मतलब होता है जैसा आप लोग इंस्ट्रक्शन देंगे, इनपुट देंगे, वैसा आप लोग को आउटपुट मिलेगा, ठीक है, रिजल्ट मिलेगा, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट सेवा प्रदाता नहीं है। यहाँ बोला गया प्रदाता नहीं है, नकारात्मक टाइप सा क्वेश्चन है, समझिएगा, ठीक है। तो देखिए एयरटेल है, बीएसएनएल है, भारतीय रेलवे, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ क्या आ जाएगा इसका right answer option number C, क्योंकि एयरटेल दे रहा है, बीएसएनएल दे रहा है, जो कि क्या है, सिम है, ठीक। लेकिन भारतीय रेलवे क्या दे रहा है हम लोग को, क्या सेवा दे रहा है, ये आवागमन का सेवा दे रहा है ना, भारतीय रेल, ठीक है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है साइबर राइट वायरस है, तो साइबर राइट क्या वायरस है, server virus, DOS virus, window virus, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, विंडो वायरस, ठीक है। ये जो साइबर रायट है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एक सेकेंड, ये जो साइबर रायट वायरस है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके बारे में देखिए, जैसे कि इसको यूएसए में क्या किया गया था, खोजा गया था, उन्नीस सौ तिरानवे में खोजा गया था, याद नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और इसको फर्स्ट एडवांस विंडो वायरस बोला जाता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, फर्स्ट एडवांस विंडो वायरस, ठीक है, एडवांस विंडो वायरस, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर किसी कंप्यूटर को प्रारंभ करने के काम आता है, ठीक है, तो काम में लाया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, क्योंकि जो एम एस डॉस है ये भी क्या काम में आता है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम के सॉफ्टवेयर को प्रारंभ करने के लिए एम एस डॉस भी काम में लाया जाता है, ठीक है। यूनिक्स भी काम में लाया जाता है, विंडोज़ भी लाया जाता है। जैसे कि देखिए ये क्या है, एम एस डॉस एक क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, यूनिक्स क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज़ क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। उसी प्रकार जैसे एंड्रॉयड हो गया है ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड, ठीक है, उसी प्रकार आईओएस हो गया एंड्रॉयड सिस्टम। ये सभी एंड्रॉयड सिस्टम है जो किसी भी कंप्यूटर या सॉफ्टवेयर को, कंप्यूटर को प्रारंभ करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए सीडी की मेमोरी डीवीडी से अधिक होती है, तो इसको जानने से पहले याद रखिएगा कि जो सीडी की मेमोरी कैपेसिटी होती है वो कितना होता है, 700 एमबी होता है, ठीक है, 700 एमबी, ठीक। और डीवीडी, डीवीडी का कितना होता है, तो चार दशमलव सात एम, सात जीबी होता है, ठीक, इसका चार दशमलव सात जीबी। तो यहाँ कौन हो गया, सीडी का छोटा है, डीवीडी का बड़ा है। तो यहाँ क्या दिया है देखिए क्वेश्चन, सीडी की मेमोरी डीवीडी से अधिक है, गलत हो गया, ठीक है। डीवीडी की मेमोरी सीडी से अधिक है, तो ये क्या है, सही है, क्योंकि डीवीडी का मेमोरी क्या है, ज़्यादा है, क्योंकि ये किसमें है, जीबी में है, और ये किसमें है, एमबी में है, ठीक। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है। अब देखते हैं next question number 25, M S office software में कार्य करते समय एफ ट्वेल्व बटन दबाने पर क्या होता है? तो देखिए जो प्रिंट होता है ये किससे होता है, तो ये होता है कंट्रोल प्लस पी से प्रिंट होता है। कार्यरत जो डॉक्यूमेंट बंद कब होता है, तो ये होता है कंट्रोल प्लस डब्लू बनाना, ब, क्या होता है, कंट्रोल प्लस डब्लू दबाने से क्या होता है, कार्य बंद हो जाता है, ठीक है। और सेव कब होता है, तो ये होता है कंट्रोल प्लस एस दबाने से सेव होता है। लेकिन जो सेव एज है ये किससे होता है, एफ ट्वेल्व से होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका क्या है, राइट है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके पहुंच के लिए इंटरनेट कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है? तो किसके पहुंच के लिए, तो फेसबुक के लिए, ट्विटर के लिए, व्हाट्सएप, तीनों के लिए होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है, उपयुक्त सभी, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन सा हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है? ये क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा ना, बहुत ही ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा कंपाइलर, ठीक है, कंपाइलर। जैसे कि आप लोग सी प्लस प्लस का कोडिंग करेंगे तो उसको आप लोग क्या करेंगे, बाद में कंपाइल करेंगे, ठीक है। कंपाइल करेंगे तब आप लोग को क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग करते हैं ना कि hash tag include conio dot H, ठीक, ये क्या है इसका कोनियो डॉट एच, ये इसका हेडर फाइल है, ठीक है। Hash tag include S T D O dot H, ठीक है, इस प्रकार से ये क्या है, इसका हेडर फाइल है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन से इनपुट डिवाइस नहीं है? तो देखिए यहाँ बोला गया है इनपुट डिवाइस नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्लॉटर। प्लॉटर क्या है, प्लॉटर एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है, है ना। और जो माउस है, स्कैनर है, कीबोर्ड है, ये क्या है, ये इनपुट डिवाइस है, ठीक, याद रखना।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें वोलेटाइल मेमोरी अस्थायी मेमोरी है? तो देखिए ऑप्शन दिया हुआ है प्रिंटर, पेन ड्राइव, डीवीडी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो पेन ड्राइव होता है ये क्या करता है, किसी भी फाइल को संग्रहित करके रखता है। उसी प्रकार डीवीडी होता है, कैसेट होता है, ये क्या करता है, संग्रहित करके रखता है। लेकिन प्रिंटर क्या करता है, यदि हम लोग कुछ एक पेज को प्रिंट करने के लिए दिए, उसके बाद दूसरे पेज को प्रिंट करने के लिए दिए, तो ये क्या करता है, भूल जाता है इसको। मतलब ये क्या अस्थायी स्मृति है, वोलेटाइल मेमोरी है इसमें, ठीक है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्नांकित में से कौन सा डिवाइस एक प्रिंटर का प्रकार है? ठीक है, यहाँ बोला गया है प्रिंटर का प्रकार है। तो देखिए थर्मल, ये जो थर्मल फ्लैट बेड होता है, देखिए इसको जानने से पहले आप लोग ये जान लीजिए कि मॉनिटर कितने प्रकार का होता है, ठीक। तो मॉनिटर होता है तीन प्रकार का, है ना। एक क्या होता है, सी आर टी होता है, ठीक है। एक क्या होता है, C R T, cathode ray tube, और एक होता है एल सी डी, ठीक है, एल सी डी, इसको क्या बोला जाता है, लाइट क्रिस्टल डिस्प्ले, जिसको लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले भी बोला जाता है। और एक होता है एल ई डी, ठीक है, एल ई डी, इसका मतलब होता है लाइट एमिटिंग डायोड, ठीक। लेकिन ये तीनों क्या है, मॉनिटर का प्रकार है। और यहाँ पूछा गया है प्रिंटर, तो प्रिंटर कौन सा हुआ, थर्मल फ्लैट बेड, ये क्या हुआ, प्रिंटर हुआ। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका, राइट है, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्न में से कौन सी प्राइमरी मेमोरी है? ठीक है, यहाँ बोला गया है प्राइमरी मेमोरी, तो प्राइमरी मेमोरी तीन प्रकार का होता है, क्या क्या, रैम होता है, R A M, R O M ROM हो गया, secondary memory, sorry primary memory का, ठीक है। और तीसरा होता है cache memory, C A C H E, cache memory, ठीक है, इसको कैसे मेमोरी पढ़ते हैं, याद रखना, सी ए सी एच ई, ठीक। तो इस प्रकार यहाँ देखिए तीनों में से कौन सा दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए रोम दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका क्या है, राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित में से किस चिकित्सीय जांच में कंप्यूटर अथवा कंप्यूटर पेरिफेरल का उपयोग किया जाता है? तो वो होता है ईसीजी में, ठीक है, इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राफ, ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो सॉरी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ठीक है। जैसे आप लोग देखे होंगे इस टाइप का, सॉरी दूसरा आ गया, ठीक है, देखिए इसका आप लोग देखे होंगे इस टाइप का पैटर्न बनता है, है ना, मशीन वगैरह हॉस्पिटल वगैरह में कोई गया होगा तो देखा होगा, ठीक, इस प्रकार का बीपिंग होते रहता है ना, यही क्या है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा पेज प्रिंटर है, पेज प्रिंटर है, ठीक है। तो देखिए इंकजेट दिया हुआ है, लेजर प्रिंटर दिया हुआ है, और उसके बाद दिया हुआ है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये थोड़ा पीडीएफ बनने के टाइम ये आधा इधर हो गया, आधा उधर हो गया, ठीक है, इस पर ध्यान मत देना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, लेजर प्रिंटर है ना, पेज प्रिंटर है, लेजर प्रिंटर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्नांकित में से कौन सी ऑप्टिकल डिस्क नहीं है? यहाँ बोला गया है ऑप्टिकल डिस्क नहीं है, तो ऑप्टिकल डिस्क का मतलब जिसमें क्या होता है, लेजर का उपयोग होता है, याद रखना लेजर का उपयोग होता है, उसको बोला जाता है ऑप्टिकल डिस्क का। ब्लू रे में लेजर उपयोग हो रहा है, रे मतलब किरणी हो रहा है, ठीक है। डीवीडी में, डीवीडी में आप लोग देखे होंगे लेजर का उपयोग होता है, सीडी रोम में लेजर का उपयोग होता है, जिप डिस्क का इसमें उपयोग नहीं होता। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन क्या है, नकारात्मक पूछा गया है, नहीं पूछा गया है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोकॉल इंटरनेट पर इस्तेमाल किया जाता है? तो देखिए इसमें दिया हुआ है कौन सा प्रोटोकॉल इंटरनेट पे इस्तेमाल किया जाता है, दिया हुआ है I triple E, T C P, I T U, P P, तो ट्रिपल पी, ठीक है, पी। तो इसको जानने से पहले इसका फुल फॉर्म जान लीजिएगा, जिन लोग नोट्स बना रहे हैं उन लोग इसको नोट्स कर लीजिएगा, क्योंकि जो क्वेश्चन है वो रिपीट होता है, याद रखना ना। जो आठ नंबर का क्वेश्चन बताया मैं, वो 2016 में same to same as it is repeat हुआ है, ठीक है। उसी प्रकार कोई सा भी क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, ठीक। बाकी तो इसमें क्या किया गया है, जो Hostel Warden का वैकेंसी इसलिए नहीं निकाला गया था क्योंकि जो टीचर लेवल के लोग थे, ठीक है, टीचर उन लोग को क्या कर दिया गया था, Hostel Warden बना दिया गया था, ठीक है। अभी सबको क्या कर दिया गया है, रिजेक्ट वापिस कर दिया गया है, बाकी टीचर बना दिया गया है, इसलिए वैकेंसी इसका निकाला गया है, ठीक। तो देखिए I triple E का फुल फॉर्म क्या होता है ये जान लीजिए। तो I triple E का फुल फॉर्म होता है institute of electrical and electronics engineer, ठीक है। और टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ठीक है। इसको आप लोग स्किप या बैक स्किप करके देख सकते हैं। आईटीयू का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, ठीक, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। और ट्रिपल पी का मतलब होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म होता है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रोटोकॉल इंटरनेट पर इस्तेमाल किया जाता है, तो कौन सा किया जाता है, तो वो किया जाता है ट्रा, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ठीक है, टीसीपी, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। इसमें पूछा गया था एम एस पावर पॉइंट में किसी स्लाइड शो को प्रारंभ करने हेतु डैश डैश बटन को दबाया जाता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा option number D, F five, ठीक, एफ फाइव इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है question number thirty seven, picture जो कि चित्र तस्वीर है, चित्र तस्वीर को ही पिक्चर बोला जाता है, ठीक है। जिन छोटे डॉट्स से निर्मित होता है उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, तो उसको बोला जाता है पिक्सल। जैसे आप लोग सुने होंगे कि 48 मेगापिक्सल का है किसी का कैमरा, किसी का 20 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस प्रकार सुने होंगे। मेगापिक्सल मतलब वो डॉट को कर रहा है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ देखिए, यहाँ एक डॉट बना दिया, ठीक है, यहाँ एक डॉट बनाया तो ये आप लोग को ज़्यादा समझ में आया कि इस टाइप से मैं अगर बनाऊंगा, ठीक है, गोला करके पूरा डॉट ही डॉट करूंगा तो ये वाला इमेज आप लोग को ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये वाला ज़्यादा समझ में आएगा ना, ज़्यादा क्लियरिटी देगा। तो जिसमें ज़्यादा डॉट होता है वो क्या करता है, ज़्यादा क्लियरिटी देता है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, पिक्सेल, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 38, कंप्यूटर वास्तव में समझता है। तो कंप्यूटर यहाँ बोला गया वास्तव में, तो वास्तव में क्या समझता है, मशीनी भाषा समझता है। तो मशीनी भाषा क्या होता है, जीरो या एक, इसी को ही कंप्यूटर समझता है। जीरो एक ही मशीनी भाषा है, ठीक है, जीरो एक एक जीरो इसी को ही समझता है, ठीक। बाकी हम लोग क्या करते हैं, समझने के लिए इंग्लिश में लिख देते हैं, है ना, लेकिन कंप्यूटर क्या समझता है, मशीनी भाषा, जीरो एक को बाइनरी भाषा बोला जाता है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस है। तो याद रखना यहाँ बोला गया है आउटपुट डिवाइस, तो आउटपुट डिवाइस कौन सा होगा, CPU, ALU, VDU, RAM। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आउटपुट डिवाइस VDU। क्योंकि देखिए CPU क्या है, CPU के अंतर्गत में ALU रहता है, ठीक है, ALU arithmetic logical unit, ठीक। RAM होता है, RAM रैम, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। उसी प्रकार CPU central processing unit, ठीक है। ये तीनों क्या है, ये तीनों CPU में, CPU का है समझो, ठीक है, ब्रेन है समझो कंप्यूटर का। लेकिन जो VDU होता है, इसका फुल फॉर्म मैं आप लोग को बताया हूँ, VDU, ठीक है, वीडियो डिस्प्ले यूनिट, ठीक। तो ये क्या करता है, आउटपुट डिवाइस, मतलब ये क्या करता है, आउटपुट देता है। जैसे कि प्रोजेक्टर वगैरह में आप लोग देखे होंगे, प्रोजेक्टर हो गया, ये क्या करता है, एक बॉक्स से ये क्या करता है, पर्दा में पूरा आउटपुट दे देता है, ठीक है। इसी प्रकार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ड प्रोसेसर है। तो देखिए यहाँ बोला गया है वर्ड प्रोसेसर, तो वर्ड प्रोसेसर है एम एस वर्ड, क्योंकि वर्ड दिया, इसमें भी वर्ड, इसमें भी वर्ड, मतलब ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है, तीनों, ठीक। वेब की भाषा कौन सी है, तो वेब की भाषा कौन सा है, तो देखिए जावा है, सी हैज है और एच टी टी पी है, एच टी एम एल। इसका फुल फॉर्म तो आप लोग को पता होगा, एकदम इजी है। एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। और एच टी एम एल का फुल फॉर्म होता है hyper text markup language. L दिया हुआ है, एल का मतलब होता है लैंग्वेज, तो यहाँ भाषा पूछा गया है तो भाषा क्या आएगा, एच टी एम एल आएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका क्या है, राइट है। नेक्स्ट देखते हैं मल्टीमीडिया का तात्पर्य क्या है। मल्टीमीडिया में हम टेक्स्ट कर सकते हैं, वीडियो कर सकते हैं, ठीक है, पिक्चर देख सकते हैं, साउंड देख सकते हैं, एनिमेशन देख सकते हैं, उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर है, ठीक। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा इम्पैक्ट टाइप प्रिंटर नहीं है? तो इम्पैक्ट टाइप प्रिंटर नहीं है तो वो कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, drum printer, chain printer, band printer. Option number D इसका राइट है, ठीक। निम्नांकित में नेक्स्ट है निम्नांकित में से कौन सा software open source operating software है? तो देखिए जिसके लास्ट में अंतु आएगा, ठीक है, जिसके लास्ट में अंतु, फ्री और ओपन, ये तीनों से आएगा, वो वो क्या है, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, नकारात्मक टाइप का क्वेश्चन है, नहीं वाला है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी मेंटोस, ठीक, मेंटो सॉरी मेकंटोस, ठीक। निम्नांकित में से कौन सा software open source operating system software नहीं है? तो ये कौन सा हो जाएगा, मेकंटोस, ठीक है। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण आधार क्या है? तो देखिए कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण आधार होता है, क्या होता है, जीरो एक, ठीक है। जीरो एक क्या कहलाता है, बाइनरी अंकगणित कहलाता है, ठीक है, क्योंकि ये इसी को समझता है, है ना। हम लोग क्या, हम लोग कहीं जाएंगे तो हम लोग को समझने के लिए सबसे महत्वपूर्ण आधार क्या होगा, हमारा लैंग्वेज होगा कि हम लोग क्या करें, साउथ साइड में चले जाएंगे, है ना, तो साउथ साइड में क्या हिंदी कम बोला जाता है, ठीक है, तो वहाँ हम लोग का आधार हिंदी नहीं मिलेगा, ठीक, उसके लिए हम लोग को आधार चेंज करना पड़ेगा, दूसरा लैंग्वेज, एक तो साउथ लैंग्वेज करो, नहीं तो फिर इंग्लिश का यूज़ करो, है ना। तो इस प्रकार इसका भी क्या होता है आधार, वो होता है बाइनरी लैंग्वेज, ठीक है, बाइनरी अंकगणित, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं question number forty six, M S Excel में डैश डैश एक फलन नहीं है। तो यहाँ फलन नहीं है, तो देखिए सम का मतलब और एड का मतलब क्या होता है, जोड़ना ही होता है। तो जो एम एस एक्सेल में सम का यूज किया जाता है, है ना, एड का यूज नहीं किया जाता। यहाँ बोला गया है नकारात्मक क्वेश्चन है, नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। जैसे इसको जोड़ना रहेगा तो आप लोग क्या लिखेंगे, सम ए प्लस बी लिखोगे, तब ये क्या होगा, जुड़ेगा, ठीक है। यदि आप लोग add add A plus B लिखेंगे तो ये क्या होगा, नहीं जुड़ेगा, ठीक है, ये क्या है, गलत है। तो इस प्रकार नकारात्मक क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक्सटेंशन से चित्र प्रारूप की पहचान करता है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या जाए, क्या जाएगा, तो आ जाएगा जी I F और जे पी जी, ये तीनों क्या है, ये दोनों क्या है, ये दोनों एक, एक एक्सटेंशन है जो कि चित्र प्रारूप की पहचान करता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग को पीडीएफ की पहचान करना है तो पीडीएफ में क्या रहता है, डॉट पीडीएफ रहता है ना, है ना। उसी प्रकार ये क्या है, ये चित्र की है। जैसे कि और हो गया जे पी ई जी, ये भी क्या है, चित्र का है, ठीक है। I am जी ये क्या है, इमेज का है, इस प्रकार, ठीक। अब देखिए यहाँ ये क्या है, अतविष्ट लिखा है, ये क्या होता है, अल्टाविस्टा होता है, ठीक है। तो ये क्या था, तो इसको किया गया था विलोपित, विलोपित किया गया था। विलोपित क्यों किया गया था, देखिए अभी आप लोग एक कॉमा का मतलब तो समझते होंगे, है ना, कॉमा क्या क्या से क्या कर देता है, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ क्वेश्चन में क्या ले लिया गया है, था, ठीक है, यहाँ था पूछ दिया गया है, ठीक, इसलिए इसको क्या कर दिया गया है, विलोपित कर दिया गया है। इसके जगह में यहाँ है रहता, है रहता तब इसका अगर राइट आंसर क्या आ जाता, तो इसका राइट आंसर आ जाता search engine, option number C इसका राइट हो जाता, ठीक है। यहाँ था दिया हुआ है, जबकि अल्ता विस्टा भी क्या है, वो क्या है, है, तो वो एक प्रकार का सर्च इंजन है। यहाँ था दिया है इसलिए इसको क्या कर दिया गया है, इसको कर दिया गया है विलोपित, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, आपके कंप्यूटर एवं उसकी सुरक्षा को नुकसान नुकसान पहुंचाने या आपराधिक गतिविधियों को करने में प्रयुक्त सॉफ्टवेयर को क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है शेयरवेयर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। नेक्स्ट है, हानिकारक प्रोग्राम का पता लगाकर रोकने एवं हटाने का कार्य संपादित करने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं, तो उसको कहा जाता है ट्रोजन हॉर्स, ठीक है, Trojan horse, option number B इसका राइट है, ठीक है। यदि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा, और जिन लोग Hostel Warden का कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं उन लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। बेल आइकन को ऑल में रखिएगा, तभी आप लोग को नोटिफिकेशन प्राप्त होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।